हेलो फ्रेंड्स, मैं MITHILESH KUMAR आपका स्वागत करता हूं। तो हम लोग स्टडी करें ट्रैक्शन सिस्टम। तो ट्रैक्शन सिस्टम में हम लोगों ने यूनिट फाइव में लगभग बहुत सारी चीज़ों को देख लिया था। अब देखेंगे Train Lighting System, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि ट्रेन में अपने लाइटनिंग का भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। क्योंकि क्या होगा कि जैसे रात के टाइम पे अपने ट्यूबलाइट भी चलाते हैं, ठीक है, चार्जिंग के लिए अपन सॉकेट भी देते हैं, क्लियर, और अपने गर्मी के टाइम पे अपने फ़ैन वगैरह भी अपना ऑपरेट कराते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अपने को क्या, क्या चाहिए कि ट्रेन में लाइटनिंग का व्यवस्था हम लोग किस तरीके से करते हैं, ठीक है। तो देखिए ट्रेन में अलग-अलग तरीका हो सकता है लाइटनिंग करने का, ठीक है। कि एक तो मान लीजिए कि जैसे आपने देखा होगा कि जैसे ट्रेन खड़ी रहती है, ठीक है, तो उस टाइम कोई प्रॉपर जो आपका इंजन बंद है, ठीक है, उस टाइम पे आपका लाइटिंग का व्यवस्था कैसा होगा, या जब ट्रेन चल रही है उस टाइम अपने लाइटिंग का व्यवस्था कैसा होगा, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि अलग-अलग तरीके का यूज करके हम लोग क्या करते हैं, लाइटिंग का व्यवस्था करते हैं, ठीक है। क्योंकि लाइटिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लाइट क्योंकि ट्यूबलाइट जलाने के लिए, लैंप जलाने के लिए, मोबाइल वगैरह चार्ज करने के लिए, अपना इलेक्ट-, इलेक्ट्रिक फ़ैन जो लगी रहती है उसको ऑपरेट कराने के लिए अपने को ट्रेन में लाइट का होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। क्योंकि जो ओवरऑल ओवरहेड सप्लाई आती है उसे अपन क्या करते हैं, अपन तो उसे इंजन ऑपरेट कराते हैं, ठीक है, थ्री फेज की सप्लाई से। लेकिन अब अपने को क्या चाहिए कि इन बेसिक रिक्वायरमेंट्स के लिए अपने को क्या चाहिए कि जैसे आपका बल्ब हो गया, ट्यूबलाइट हो गया, फ़ैन हो गया, सॉकेट में सप्लाई देने के लिए अपने को प्रॉपर सप्लाई की व्यवस्था करनी पड़ेगी, ठीक है। तो then हम लोग किस तरीके से करते हैं, ठीक है। तो इसमें अलग-अलग तरीके का हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। आपने देखा होगा कि जैसे बैटरी सिस्टम यूज करते हैं हम लोग, ठीक है, कि बैटरी का मेन काम क्या है कि वो बैटरी सिस्टम चार्ज होते रहता है, जिस टाइम पे अपनी सप्लाई नहीं रहती उस टाइम बैटरी का यूज करके अपन क्या करते हैं कि सप्लाई देते हैं, ठीक है। मान लीजिए कि जब ट्रेन रनिंग कंडीशन में उस टाइम तो अपने को सप्लाई मिल रही है, लेकिन जिस टाइम पे ट्रेन आपकी बिल्कुल स्टॉप है एक जगह पर, वहाँ पे अपने को सप्लाई कहाँ से मिलेगी। तो then वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं कि बैटरी सिस्टम यूज करते हैं, ठीक है, बैटरी बैंक बनाते हैं, क्लियर, और then वो बैटरी चार्ज रहती है और उस टाइम पे वहाँ से अपन क्या सप्लाई लेना चालू कर देते हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए कि अलग-अलग चीज़ें आपको पढ़ने के लिए मिलेगी, ठीक है। एक तो आएगा आपका सिंगल बैटरी सिस्टम, इसी का पार्ट है, अलग-अलग आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। दूसरा है डबल, डबल बैटरी सिस्टम या पैरेलल, पैरेललिंग ब्लॉक।
पैरेललिंग ब्लॉक, ठीक है। देखिए यहाँ पे सिंगल बैटरी में क्या हो जाएगा, मान लीजिए कि हम लोगों ने एक बैटरी बैंक बनाया जिसमें लगभग 28 बैटरियाँ होती हैं, ठीक है। एक बैटरी बैंक बना दिया, एक दूसरे के साथ कनेक्ट कर दिया, एक बैंक बना दिया हम लोगों ने, ठीक है। डबल बैटरी बैंक में या पैरेललिंग में क्या होगा कि हम लोग क्या करेंगे कि दो बैटरी बैंक बनाएँगे। जैसे मान लीजिए कि इसमें सिंगल बैटरी बैंक में 28 बैटरी यूज कर रहे हैं एक बैंक बनाने के लिए, तो दो बैंक बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, 28 28 का दो बैंक बनेगा, उसको अपन बोलेंगे डबल बैटरी बैंक, और आपस में उनको कनेक्ट कर देंगे पैरेलल में, ठीक है। पैरेलल में, पैरेलल की स्पेलिंग देख लेना एक बार, P A R A L, parallel का स्पेलिंग देख लेना, ठीक है। तो इस तरीके से इसको हम लोग बोलेंगे कि अगर दो अपन सिंगल ब्लॉक बना लिए, ठीक है, तो वो डबल ब्लॉक होगा, आपस में पैरेलल में कनेक्ट कर दिए तो वो क्या होगा, आपका पैरेललिंग ब्लॉक होगा। अब देखिए यहाँ पे जो बैटरी का कंसेप्ट क्या है कि जो अपना ट्रेन का जो एक्सेल होता है, व्हील होता है, उससे आपका डायनामो कनेक्टेड होता है, ठीक है, डायनामो कनेक्टेड होता है, ठीक है। तो जब अपना व्हील रोटेट करता है ना, तो उसके, ठीक है, तो उससे अपना क्या होता है, डायनेमो कनेक्टेड होता है उसके साथ से, ठीक है। तो देन आपका डायनेमो जब व्हील्स घूमता है ट्रेन का, जब, ठीक है, तब जब व्हील्स घूमेगी तो आपका डायनेमो भी घूमेगा, ठीक है। तो जब डायनेमो घूमेगा तो वहाँ पे क्या अपने को क्या मिलेगा, डीसी सप्लाई मिलेगा, ठीक है। और उसी डीसी सप्लाई से अपन क्या करते हैं, बैटरी को चार्ज करते रहते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे दो तरीके से यूज होता है कि अपने पास जो डीसी है वो डायरेक्टली सप्लाई अपन लोड को दे दिए, ठीक है, पंखा चलाने के लिए, लाइट जलाने के लिए या सॉकेट में दे दिए, ठीक है। दूसरा ये है कि देन डीसी सप्लाई को हम लोगों ने दे दिया बैटरी को, ठीक है, तो उससे बैटरी भी चार्ज होती रहती है। जिस टाइम पे अपना जो ट्रेन है बिल्कुल स्टॉप है, उस टाइम पे क्या होगा कि आपका कोई भी पावर जनरेशन नहीं होगा, ठीक। जब उस टाइम पे पावर जनरेशन नहीं होगा तब अपना बैटरी बैंक का यूज करके हम लोग क्या करेंगे कि अपना सप्लाई देंगे इन सारी चीज़ों को, इमरजेंसी लाइट्स, फैन वगैरह को ऑपरेट कराने के लिए, ठीक है। तो इसको सेल्फ जनरेशन है, कुछ नहीं करना है यहाँ पे कि व्हील्स के साथ हम लोग क्या करते हैं कि आपका डायनेमो कनेक्टेड होता है, ठीक है। जब व्हील्स रोटेट करेगी तो उसके साथ से आपका डायनेमो कनेक्टेड रहता है, ठीक है। और देन उससे क्या होगा कि आपका पावर जनरेट होता है, डीसी पावर जनरेट होता है, और डायरेक्टली डीसी पावर को लोड पर दे देते हैं, और उसी डीसी पावर से अपन क्या करते हैं, बैटरी को सप्लाई दे देते हैं, ठीक है। तो देन ये सिंपल सा आपका सिस्टम है, single battery system, double battery system, paralleling block, it is the part of self generating unit. आगे हम लोग इसमें देखेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है, देख लीजिए। Train lighting is one of the important passenger amenities. Amenities का मतलब होता है सेवा, सुविधा, ठीक है, which influence the image of railway, ठीक है। तो मतलब आप किसी ट्रेन में जाओ वहाँ पर लाइट का व्यवस्था ही नहीं है, ना पंखा है, ना कुछ है, ठीक है, तो रेलवे की खराब व्यवस्था को दर्शाता है, ठीक है। तो ये सारा चीज़ होना ये रेलवे का एक जिम्मेवारी है कि ट्रेन में सारी फैसिलिटी होनी चाहिए, ठीक है।
Although the first train run on 16 April 1850 1853, ठीक है, मतलब जो पहली जो ट्रेन कब चली थी, 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को बंबई से थाने के बीच में, अपने को पता है। Train lighting system came to Indian Railway in 1930 through axle driven dynamometer pioneer by M S J Stones and co power supply system for train is designed and developed to suit the requirement of AC and non-AC working in the train, ठीक है। देखिए सबसे पहले इंडिया में जो ट्रेन आई वो कब चली थी, अठारह सौ तिरपन में चली थी, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे अब जब ट्रेन चली तो अपने को लाइटिंग का कंसेप्ट समझ में आने लगा। ट्रेन तो चल रही है, बट अपने को क्या चाहिए, लाइट्स भी चाहिए, ठीक है। तो then, uh, train lighting system come to Indian, uh, railway, वो कब, uh, जो train lighting system Indian railway में कब इंप्लीमेंट हुआ, 1930 ईस्वी में। किसके द्वारा, थ्रू एक्सेल ड्रिवन डायनेमो, ठीक है, पिन एंड रैक, आगे हम लोग पढ़ेंगे कि, अ, अ, जो आपका पिन, अ, ठीक है, और उसके जन्मदाता कौन थे, M S J Stones and, uh, co power supply system for train is design and develop to suit the requirement of AC and non AC working in the train, ठीक है। तो 1930 ईस्वी में हमारा रिक्वायरमेंट आया और then हम लोगों ने क्या किया कि व्हील के साथ डायनेमोमीटर को कनेक्ट करके हम लोगों ने क्या किया कि इस तरीके से लाइटिंग के लिए पावर जनरेट करने का कोशिश किया कि हम लोग कैसे कि जो हमारी इम्यूनिटीज है, लाइट है, फैंस है, उसके लिए अपन सप्लाई कहाँ से दें। तो then वहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, तो एक सा-, अ, ठीक है, एक साइंटिस्ट है M S J Stones and co power supply के द्वारा हम लोगों ने क्या किया कि इस तरीके से सिस्टम, ट्रेन का सिस्टम को डिजाइन किया ताकि हम लोग क्या करें इसमें कि Lighting System को इम्प्लीमेंट कर सके, ठीक है। अब देखिए फैक्टर, देखिए आपका, अ, ये आपका डायनेमोमीटर ये जो है कि रैक, रैक एंड, अ, आपका पिनियन मेथड होता है। उसमें क्या होता है कि आप देखना गाँवों में क्या होता है, जब मशीन्स चलती है ना, ठीक है, जब मान लीजिए कि जैसे सिंपल सी बात करते हैं कि जैसे गाँव में या कहीं भी अगर आटा चक्की लगी हुई है या राइस वाला मशीन लगा हुआ है, थ्रेसर लगा हुआ है, तो हम लोग क्या करते हैं कि सिंपल एक बेल्ट यूज करते हैं। जैसे अपनी मान लो कि मशीन चल रही है, इंजन चल रहा है, तो उस, अ, आपका हम लोग क्या करते हैं कि सिंपल एक कि, अ, आपको उसको कनेक्ट करने के लिए हम लोग क्या कर दे, करेंगे, ठीक है, तो, अ, एक पट्टी टाइप से हम लोग यूज करेंगे, ठीक है, उसको घुमाने के लिए, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि वो बार-बार, अ, अपन देखते हैं ना कि, अ, स्पीड में वेरिएशन होता है तो क्या, क्या होता है, वो उस तरीके का जो हम लोग पट्टा बोलते हैं वो उतर जाता है, ठीक है। तो then हम लोग क्या करते हैं कि rack and pinion method use करते हैं। तो उससे क्या होगा कि ये जो अपनी समस्या है ना, बार-बार वो पट्टा का उतर जाना, ठीक है, जो बेल्ट होता है, ठीक है, वो बेल्ट, जो बेल्ट बार-बार उतर जाता है, ठीक है, रबड़ का बेल्ट जैसा आता है, ठीक है, जो इंजन और जिस भी चीज़ को रोटेट कराना है उससे कनेक्टेड होता है। तो then हम लोग rack and pinion method use करते हैं कि ये हमारी समस्या हमेशा के लिए सॉल्व हो जाए, मतलब डायरेक्टली अटैच्ड है उसी से, डायरेक्टली आपका अटैच है उसी से, ठीक है।
तो उस तरीके से हमारा डायनामोमीटर में भी जब हम लोग उसको सेट किए पहले, तो हम लोगों ने क्या किया कि उसी तरीके से सिंपल कि जो आपका व्हील्स एंड डायनामोमीटर के हम लोग क्या किए कि उसी तरीके से पट्टे के सहारे से हम लोग उसको कनेक्ट करने का कोशिश की, लेकिन देख रहे थे कि बार वो उतर जा रहा था। जब उतर जा रहा था बार बार उसको चढ़ाना पड़ रहा था। तो then अपना रेक एंड पेनियन मेथड का यूज करके हम लोग क्या करते हैं कि उसको बिल्कुल फिक्स कर दिए कि ये जो समस्या है अपनी, मतलब उसको बेल्ट बोलते हैं, बेल्ट आपने देखा होगा कि इंजन चल रहा है और उससे अपने को क्या क्या आटा चक्की चलाना है, ठीक है। तो हम लोग क्या करते हैं कि जो अपना बेल्ट होता है ना उस, ठीक है, तो जो इंजन का जो शाफ्ट होता है और जो आपका जिसको ड्राइव कराना है, जिसको उसको अपने एक बेल्ट आता है, ठीक है, बेल्ट आता है इस तरीके से, एक बेल्ट आता है और ठीक है, और हम लोग उस पर चढ़ा देते हैं, लेकिन कुछ टाइम पर हम लोग देखते हैं कि वो बेल्ट उतर जाता है, ठीक है। तो ये समस्या का निदान करने के लिए, ठीक है, हम लोग इस तरीके का यूज करते हैं, ठीक है। आगे देखिए, factor consider for development of such system are under consider. कुछ कुछ फैक्टर्स हैं, जब इसको डिजाइन करते हैं तो इसको अपने को ध्यान में रखने का जरूरत है। वो क्या है, कोच का लोड क्या है, स्पीड ट्रेन की क्या speed of the train, weight of the equipment, जो इक्विपमेंट यूज हो रहा है उसका वेट क्या है, available technology for reliable equipment, ठीक है। तो जो कौन सा टेक्नोलॉजी हम लोग यूज करते हैं जो अपने लिए बिल्कुल रिलायबल है। तो ये बिल्कुल छोटा सिंपल सा आपका इंट्रोडक्शन है। आगे वन बाई वन करके हम लोग देखते हैं कि, कि, कि किस किस तरीके का सिस्टम यूज करते हैं हम, करके हम लोग क्या करते हैं कि ट्रेन में लाइटिंग का व्यवस्था करते हैं। क्लियर है, देखते हैं आगे। आगे देखिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ले लीजिए। चलिए आगे देखिए, अब इसमें हम लोग देखेंगे कि इन सब के बारे में हम लोग देखेंगे वन बाई वन करके, ठीक है। पहला है सेल्फ जनरेटिंग, ठीक है। इसमें क्या है सेल्फ जनरेटिंग, इसमें देखिए, ठीक है, axle driven system working on 25 volt DC. Same वही साथ कि जो व्हील के एक्सेल के साथ हम क्या करेंगे, डायनेमोमीटर लगा देंगे और वहाँ पे डीसी क्या करेंगे और जनरेट करेंगे, उस डीसी को डायरेक्टली अपन यूज कर सकते हैं, बैटरी को चार्ज भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे axle driven system working on 24 volt DC, ठीक है। दूसरा है axle driven system working on 110 volt DC, ठीक है। तो अलग अलग यहाँ पे है, एक तो वर्क करेगा 24 वोल्ट डीसी पे, एक वर्क कर रहा है आपका जो सिस्टम लगा हुआ है 110 वोल्ट डीसी पे, ठीक है। दूसरा है आपका मिड ऑन जनरेशन, ये देखिए इसको शॉर्ट में हम लोग बोलते हैं M O G, mid on generation with 415 volt three phase generation and, ठीक है, one hundred ten volt AC utilization, ठीक है। तो इसमें अपन जो मिड ऑन जनरेशन में ये करते हैं कि 415 volt three phase generation and आपका ये जनरेट करते हैं और यूटिलाइज कितना करते हैं, एक सौ दस वोल्ट एसी अपन क्या करते हैं, यूटिलाइज करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट है इंड ऑन जनरेशन। अब देखिए इंड ऑन जनरेशन को शॉर्ट में हम बोलते हैं EOG, End on generation with 415 volt three phase generation and 110 volt AC utilization मतलब कि हम लोग जनरेट कितना कर रहे हैं? 415 वोल्ट थ्री फ़ेज़ और यूटिलाइज कितना कर रहे हैं? 110 वोल्ट, ठीक है? End on generation with 750 volt three phase generation and 415 and 110 volt AC utilization ठीक है? तो देखिए, अब यहाँ पे इंडोन जनरेशन के हम लोग 750 वोल्ट थ्री फ़ेज़ जनरेशन है, ठीक है? और यूटिलाइजेशन कितना है? 415 एंड 110 वोल्ट एसी हमारा क्या है? यूटिलाइजेशन है। आगे है आपका head on head on generation ठीक है? देखिए power feeding from OHE for lighting load ठीक है? मतलब ओएचई से अपन पावर को फ़ीड करते हैं ओएचई सिस्टम जैसे अपन सप्लाई लेते हैं लोकोमोटिव को रन कराने के लिए, वहाँ से अपन पावर को फ़ीड करते हैं Lighting System के लिए ईएमयूज में, ठीक है? ईएमयूज में। इसमें देखिए 750 वोल्ट डीसी ठीक है? इसका यूज़ करते हैं हम लोग lights and light and fan works on 110 volt DC ठीक है? अब देखिए यहाँ पे 1500 volt DC lights and fan work on 110 volt AC 25 K B light and fan works on 141 volt AC ठीक है? मतलब अपने पास सप्लाई तो कितना है? सब पचास वोल्ट डीसी और अपना light and fan work work कर किस पे? 110 वोल्ट डीसी पे, ठीक है? अब देखिए power feeding from head on generation for hotel loads loco के लिए, ठीक है? लोको के लिए अपन जो पावर फ़ीड करते हैं, ठीक है? Hotel loads power is taken from the electric diesel locomotive ठीक है? कि यहाँ से hotel loads power is taken from electric या डीजल लोकोमोटिव से क्या करेगा? पावर को लेगा, ठीक है? Hotel load power supply taken directly from OHE through a separate pantograph mounted on the power car या कि जो आपका आ, आ, मतलब कि पावर कार होता है जो लोकोमोटिव होता है उसके ऊपर एक सेपरेट हम लोग पेंटोग्राफ लेंगे और उसकी सहायता से करंट को कलेक्ट करके हम लोग क्या करेंगे कि इस तरीके का जो अपना पावर फीडिंग का काम करेंगे होटल लोड्स के लिए ठीक है? तो ये अलग अलग तरीका है Lighting System का। वन बी वन करके सबके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे ठीक है? नेक्स्ट वीडियो में अपन देखेंगे वन बी वन करके सबके बारे में। तब तक के लिए थैंक यू।